Hello dosto, आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को मैं बताने वाला हूं कि paytm मर्चेंट में जो आप लोगों का settlement bank है उसको कैसे change karte hain। यहाँ पे अगर आप लोगों का जो बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया है और उसमें पैसा क्रेडिट हो रहा है आपका बिजनेस का, लेकिन आप लोग चाहते हैं कि आप लोग का जो पैसा है वो बैंक ऑफ इंडिया में क्रेडिट ना हो के आप लोगों का स्टेट बैंक में जाए, क्योंकि आपके पास स्टेट बैंक भी है या आप लोग का पंजाब नेशनल बैंक भी है, तो आप लोग चाहते हैं कि आप लोग का जो पैसा जिस बैंक में जा रहा था वो उसमें ना जाके किसी दूसरे बैंक में आपके बैंक में जाए, ठीक है। तो वो कैसे सेटिंग कर सकते हैं वो जानने के लिए इस वीडियो में आप लोग शुरू से लेके लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है सोनू कुशवाहा और आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको करना क्या है, जो आप लोग का paytm मर्चेंट एप्लीकेशन है उसको ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। अब आपको करना क्या है, नीचे स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा, ये आप लोग जैसा कि देख सकते हैं। इस क्यूआर कोड पे आप लोग क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से इंटरफेस आप लोगों को मिल जाता है, ये देख सकते हैं। यहाँ से आप लोग डाउनलोड क्यूआर कोड वगैरह जो है आप लोग कर सकते हैं। लेकिन मैं क्या करूँगा, ये जो आप लोग को paytm वॉलेट यहाँ पे जो दिखा रहा है, यहाँ पे आप लोग को ब्लू कलर की जो भी बैंक आएगी यहाँ पे आप लोग क्लिक कर दीजिए। अब जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आप लोगों को दिखा रहा है, ये सेटलमेंट जो डेट है वो आप लोग यहाँ पे change कर सकते हैं। और आप लोग का जो पैसा है वो paytm में जैसे ही ट्रांसफ़र होगा बिजनेस में वो सेव होगा। और इसके बाद यहाँ पे आप लोग का जो सेटल है यहाँ पे दिखा रहा है दस ए एम डेली दस बजे जो है सुबह के टाइम पे ये हमारा पैसा है वो हमारे बैंक में क्रेडिट होता है। अभी मैंने paytm वॉलेट को सिलेक्ट करके रखा है, तो ये जो पैसा हमारे paytm business में कोई क्यूआर कोड को स्कैन करेगा मेरे शॉप से या कहीं से, तो हमारे पे जो paytm business में पैसा क्रेडिट होगा। लेकिन क्रेडिट होने के बाद दस बजे सुबह के टाइम पे ये paytm वॉलेट में जाता है। मैं चाहता हूँ मेरे बैंक ऑफ इंडिया में जाए, तो यहाँ पे एक ऑप्शन है चेंज वाला, चेंज पे आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बैंक यहाँ पे आ रही है जो मैंने पहले लिंक की हुई है। आपने लिंक नहीं किया तो यहाँ मिलेगा ऐड न्यू बैंक अकाउंट, यहाँ आप लोग क्लिक करेंगे और सबसे पहले बैंक अकाउंट का नंबर डालेंगे, इसके फिर से दोबारा से अकाउंट नंबर डालेंगे, फिर आईएफएससी कोड डालेंगे और इसके बाद आप लोग अपनी बैंक को ऐड कर लेंगे। तो मैंने ऑलरेडी बैंक ऐड कर ली है, तो मैं अपनी बैंक ऑफ इंडिया को मैं सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग को मिलेगा सेव का बटन, यहाँ पे आप लोग क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं to confirm your select bank account bank of India. तो ये देख सकते हैं मेरे पास ओटीपी आई है अट्ठावन छः आठ आठ तीन। मैं यहाँ पे डालूंगा अट्ठावन, इसको मैं अलाउ कर दूंगा। अलाउ करने के बाद ओटीपी ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगी और हमारा जो बैंक है वो ऐड हो जाएगा। ये बोल रहा है name on the bank account doesn't match with your submit document, please select another account. तो आप लोगों का जो इस तरीके से आता है, तो यहाँ से आप लोग अपना जो आईडीबीआई या कोई भी बैंक है वो आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और मेरा जो डॉक्यूमेंट में वेरीफाई नहीं हो रहा है नाम, तो मैं यहाँ पे दूसरा बैंक में ऐड करूँगा। Your request to change bank account in progress.
तो यहाँ मैं वेट कर लेता हूँ और जैसे ये आप लोग का हो जाएगा कंप्लीट तो आपका बैंक जो सेटलमेंट है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना आपके डॉक्यूमेंट में, आपके फ़ोन पे में, मतलब paytm में बिजनेस में जो नाम है आपका वो बैंक से मैच खाना चाहिए। अगर मैच नहीं खाएगा तो आपका बैंक जो है सेट नहीं होगा। Settlement account change in progress, हमारा जो सेटलमेंट है वो चेंज हो चुका है और कुछ टाइम में ये हमारा जो है चेंज हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आप लोग देख सकते हैं अभी मेरा paytm वॉलेट है और आप लोग वेट कर लीजिए और आपका जो सेटलमेंट है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये तो बोल रहा है फिफ्टीन मिनट्स, तो वेरिफिकेशन हो जाएगा और हमारा जो बैंक है वो ऐड हो जाएगा, ठीक है, सेटलमेंट ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग अपने paytm business जो अकाउंट है उसमें आप लोग settlement bank change कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत या परेशानी आ रही है comment सेक्शन में पूछना मत भूलेगा, मैं आप लोग को रिप्लाई जरूर से कर दूंगा। सो गाइस फिलहाल के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।